हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका सूपर फास्ट स्टेडी एंड एक्सपेरिमेंट पर तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने थम्निल में देखा हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कुछ selected interview questions and answers for mechanical engineers अगर आप एक mechanical fitter या फिर mechanical foreman हैं तब भी ये वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा helpful होने वाली है और दोस्तो ऐसे ही और भी अगर बहुत सारे वीडियोस आप देखना चाते हैं तो आप मेरे चैनल के playlist में जाकर के mechanical fitter and engineer interview questions and answers में जाकर के ऐसे बहुत सारे वीडियोस जो है वो देख सकते हैं around 100 से भी ज़्यादा वीडियोस वहाँ पर uploaded है अलग-अलग topics related videos वहाँ पर uploaded हैं जैसे कि bearing से related, pump से related, gearbox से related, welding से related और भी अलग-अलग जो topics हैं उन सभी पर videos आपको मिल जाएंगी तो फिलहाल इस वीडियो को start करते हैं, बने रियेगा वीडियो में अंते तक तो सबसे पहला question है, what is hedge in welding? तो आपको ये बताना है कि hedge क्या होता है welding में? अगर सबसे पहले हम बात करते हैं hedge के full form की तो उसका full form होता है heat affected zone अब जैसा कि नाम से ही clear है, ये heat affected zone क्या होता है? जैसे कि हम कभी भी welding करते हैं, तो welding करते हैं तो क्या होता है? welding जहां पर होता है, वहां पर तो metal melt होता है, लेकिन जो base metal होता है जिसके उपर welding हो रही है, जहां पर welding हो रही है, उसके आजपास का जो area होता है वहाँ पर कभी temperature काफी ज़्यादा increase हो जाता है और इस temperature के increase होने की वज़ा से metal जो है, metal की जो properties है वो change हो जाती है metal का micro structure change हो जाता है वहाँ पर metal की strength जो है वो भी कम हो जाती है है ना, तो ऐसे बहुत सारे effects पढ़ते हैं heating की वज़ा से, welding की, heat की वज़ा से और इसी heat की वज़ा से base metal पर जहां पर जैसा कि आप image में देख पा रहे हैं जहां पर welding हुआ है उसके दोनों तरब इस side में भी और इस side में भी यहां पर hedge आपको clear दिख रहे हैं जिसे की यहां पर mention किया गया है और यही है वो heat affected zone next question है आपका what is the difference between taper roller bearings and taper bore bearings तो देखिए यह questions confusing questions होते हैं ऐसे questions को interviews में ज़्यादा पूछा जाता है जिससे की आप confused हो जाते हैं और गलत answer कर देते हैं तो आपको ध्यान से समझना है पहले तो question को कि taper roller bearings और taper bore bearing में क्या difference होता है देखिए दोनों इसका answer इसके नाम पे ही छुपा है taper roller bearings तेपर roller bearings ऐसे bearings होते हैं जिन में जो rolling elements होता है वो taper होता है जैसा कि आप image में देख पा रहे हैं जबकि हम बात करें taper bore bearings की तो taper bore bearings ऐसे bearings होता है जिनका जो inner होता है inner dia जो होता है वो taper होता है और ऐसे bearings के साथ में adapter slews का इस्तमाल किया जाता है नेक्स्ट क्वेस्चन है आपका वाट इस दे टेपर रेशियो आफ टेपर बोर बेरिंग्स यानि कि आपको रेशियो बताना है कि जो आपका टेपर बोर बेरिंग्स होता है उसका रेशियो कितना टेपर होता है वो कितने रेशियो में टेपर होता है तो देखिए जो bearing numbers के आगे में k लिखा होता है उसका मतलब ये होता है कि वो taper board bearings है तो यहाँ पर दो types के ratio होते हैं दो ratios के taper boards होते हैं जिनके suffix में लिखा होता है k या फिर e k तो वो जो bearings होते हैं वो taper board bearings होते हैं जिसका board का जो ratio होता है वो 1 ratio 12 होता है जबकि वहीं पर अगर आपके bearing के suffix में लिखा हुआ है के 30 लिखा हुआ है तो यह indicate करता है कि आपका जो taper bore है उसका ratio है 1 ratio 30 तो इन दोनों ही ratios में taper bore bearings जो हैं वो available होते हैं 1 ratio 12 and 1 ratio 30 Next question है आपका What are the main advantages of using taper bore bearings? यानि कि taper bore bearings को use करने के main advantages क्या क्या होते हैं यह आपको बताना है taper bore bearings use करने का सबसे बड़ा advantage यह होता है कि इसको बहुत ही आसान होता है mount और dismount करना यानि कि इसको assemble करना और disassemble करना बहुत ही आसान होता है बहुत ही कम समय में यह हो जाता है क्योंकि इसमें adapter slews लगते हैं बहुत maintenance जो है इससे बहुत convenient हो जाता है इसके साथ ही जो taper bore bearings होते हैं वो high speed के साथ साथ high load को भी bear कर पाते हैं जिसकी वज़े से इन्हें wide range of industrial applications में हम use कर सकते हैं next question है आपका अगर आपके पास एक taper bore bearing है 22215EK तो आपको यह बताना है कि इसमें कौन से adapter slews का इस्तमाल किया जाएगा तो देखिए friends बहुत ही simple है अगर आपने इस type के bearings को use किया होगा तो आप जानते ही होंगे अगर आपने नहीं use किया है तो मैं आपको simply बता देता हूँ 22215EK यह 215 वाली जो series है 22215, 22216, 22212, 22213 तो यह जो series होती है इसमें जो sleeve होता है वो last के जो 3 digit होते हैं उसमें आपको 100 add कर देना है for example यहाँ पर है 22215 तो जो 215 है last के 3 digit उसमें अगर हम 100 add कर देते हैं तो हो जाता है 315 तो जो आपका adopter sleeve यहाँ पर use होगा वो होगा h315 इस number का adopter sleeve इसमें use किया जाएगा next question है आपका what is the meaning of number written on a spanner यहने कि आपका जो spanner होता है यहने कि जो पाना होता है जिसके इस्तमाल आप nut bolt को tight करने के लिए या फिर loose करने के लिए करते हैं उसके उपर में जो number लिखा होता है उसके end पर for example वहाँ पे लिखा है 12 एक side में एक side में लिखा है 13 तो यह number क्या indicate करता है actual में है क्या वो तो देखिए यह जो होता है इसको अगर आप measure करेंगे आपके measuring tape से भी आप measure कर सकते हैं तो जिस side में जहाँ पर 12 लिखा हुआ है वहाँ पर का opening अगर आप देखेंगे तो वो 12 mm होगा और जिस side में 13 लिखा है वहाँ पर का opening देखेंगे वो 13 mm होगा याने कि उसे bolt जिसका head 13 mm है उसे open करने के लिए use किया जाएगा है तो बहुत ही basic सी चीज लेकिन हम कभी-कभी इस चीज को ध्यान नहीं दे पाते हैं या फिर question पूछने के समय में हम confuse हो जाते हैं और answer नहीं कर पाते हैं तो आपको confuse नहीं होना है बहुत simple सी चीज है जो spanner में जो भी number होता है वो आपका उसका measurement होता है उसके opening का mm में next question है आपका what process is used to make a spanner यानि कि कौन से process का इस्तमाल किया जाता है spanner को बनाने के लिए most types of spanners are made using the drop forging process जो manufacturing में drop forging process है उसका इस्तमाल किया जाता है ज़्यादा तर spanners को बनाने के लिए next question है आपका explain drop forging process तो आपको बताना है कि जो drop forging process है वो कैसे होता है तो देखिए जैसे कि हमने अभी देखा इस spanner हमारा इसी process से बनता है जादा तर drop forging process से ही बनता है तो drop forging में कुछ इस तरह से होता है आप देख सकते हैं यहाँ पर डाई है हमारे पास एक upper die है और दूसरा है lower die इन दूनों die के बीच में हमें अपने hot preheated metal या फिर जो billet है उसे हमने रख दिया है अब क्या होगा जैसे ही हम उपर वाले die को नीचे वाले die में drop करेंगे हमारा जो billet है जो hot billet है वो उस die के shape के accordingly shape में convert हो जाएगा जैसे कि आप right side वाले image में देख सकते हैं और हमारा जो product है वो हमें मिल जाएगा desired shape and size में यहाँ पर जो हमारा preheated billet है उसे एक certain temperature तक पहले heat किया जाएगा उस temperature में आने के बाद ही उसे फिर forging किया जाएगा उसमें next question जो है वो है question for you यानि कि इसका answer आपको comment करके बताना है और इस question को भी interview में पूछा जाता है बहुत ही simple सा question है question है what do you mean by 5s यानि कि 5s से आप क्या समझते हैं 5s का मतलब क्या होता है यह आपको comment करके बताना है तो friends उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर 1% भी यह वीडियो आपको helpful लगी हो तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा फिर से मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए अलविदा